जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं ठीक होंगे, बढ़िया होंगे। देखिए दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत ही मस्त वैकेंसी निकल के आया है, जो कि क्लर्क पोस्ट के लिए वैकेंसी निकला है, ठीक है। और इस पे एग्जाम नहीं होगा, पहली बात तो इस पे परीक्षा नहीं होगा, परीक्षा नहीं होगी, इसलिए इस पे फॉर्म भरने के लिए कुछ भी पैसा भी आप लोगों को नहीं देना है, यानी विदाउट पेमेंट आप इस वैकेंसी के लिए फॉर्म भर सकते हैं। पद का नाम क्लर्क है, 744 वैकेंसी है, एग्जाम बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, आपके परसेंटेज के आधार पर इस पर सिलेक्शन होगा। तो कौन-कौन भर सकता है, कैसे भर सकते हैं, वेबसाइट क्या है, सारा ए टू जेड इस वीडियो में आपको हम जानकारी देंगे। आप लोग वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा। ध्यान दीजिए दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे पोस्ट। अभी हम आपको बताएंगे कि ये वैकेंसी कहां से निकला है, जॉब लोकेशन क्या होगा, विभाग क्या है, तो आपको सारा ए टू जेड हम बताएंगे, ध्यान दीजिएगा। पद की बात करेंगे, टोटल पोस्ट कितना है, 744, 744 पोस्ट है दोस्तों। तो पोस्ट अपने आप में काफी ज्यादा है। आप अपना एक सिलेक्शन से मतलब रखिए, ये मत देखिए कि पद बहुत कम है या बहुत ज्यादा है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। समझ में आ गया? देखिए विभाग की बात करेंगे, विभाग कौन सा विभाग है दोस्तों, तो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, ठीक है। जमीन जगह से रिलेटेड संबंधित जो विभाग होता है, जो भूमि से संबंधित कामकाज होते हैं, ठीक है, उस विभाग में दोस्तों वैकेंसी निकाला गया है 744 क्लर्क पोस्ट के लिए, जिसको लिपिक भी कह सकते हैं। क्लर्क माने लिपिक भी कहा जा सकता है। इसके बाद अप्लाई डेट की यदि बात करेंगे, कब से कब तक ये फॉर्म भराएगा, तो 21 अक्टूबर से इसका फॉर्म चालू हो गया है। 21 अक्टूबर 2022 से फॉर्म भराना शुरू हो गया है, चलेगा 16 नवंबर 2022 तक, यानी 16 नवंबर से पहले आपको फॉर्म भर देना है। लास्ट लास्ट का वेट कीजिएगा तो सर्वर स्लो हो जाएगा, फिर आप डेट रहते हुए भी नहीं भर पाएंगे, इसलिए जल्दी ही भर दीजिएगा। 16 नवंबर लास्ट डेट है। उम्र सीमा की यदि बात करेंगे, एज लिमिट कितना से कितना होना चाहिए, तो ध्यान से सुनिए। आपका जो एज है वो कब से गिनेगा, एक एक दो हजार बाईस से, यानी 1 जनवरी 2022 को आपका उम्र कितना होना चाहिए। तो देखिए आपका मिनिमम उम्र होना चाहिए 21 साल, मैक्सिमम उम्र होना चाहिए 37 साल जनरल कैटेगरी का, ठीक है। बाकी यदि आप बीसी, ईबीसी यानी ओबीसी कैटेगरी से हैं तो 3 साल का आपको छूट मिलेगा, और यदि आप एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तब आपको उम्र में 5 साल का छूट मिल जाएगा। समझ में आ गया? 21 साल मिनिमम चाहिए और मैक्सिमम 37 साल, और बाकी इधर 3 साल और 5 साल जोड़ सकते हैं आप मैक्सिमम वाला में, तो ये एज लिमिट हो गया। समझ में आ गया? अप्लाई फी का बात करेंगे तो नो फी, इसको भरने में कुछ भी पैसा नहीं लग रहा है, एग्जाम भी इस पे नहीं होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा।
इस पे आपको मानदेय दिया जाएगा, इसको वेतन नहीं कहेंगे, इसको क्या कहेंगे? मानदेय कहेंगे। इसको मानदेय क्यों कहेंगे, ध्यान दीजिएगा। इस पे आपको वेतन समझ सकते हो, मानदेय या वेतन एक ही चीज है, लेकिन थोड़ा सा अंतर होता है। इस पे पच्चीस हजार आपका इस पे सैलरी रहेगा। कितना रहेगा दोस्तों? पच्चीस हजार। तो वेतन भी काफी अच्छा खासा इस पे है, लेकिन ये मानदेय कहलाएगा। क्यों कहलाएगा अभी बताते हैं।
देखिए दोस्तों, आप लोग हमेशा पूछते हैं कि मैथ की तैयारी के लिए कौन सा बुक लें जो कि कंपटीशन के लिए बेस्ट होगा। देखिए दोस्तों, बुक वही लेना चाहिए जिसपे शॉर्टकट ट्रिक जो है बहुत ज्यादा संख्या में दिया हो। इसके लिए सबसे बेस्ट बुक है दोस्तों एस के पब्लिकेशन, यानी श्री कृष्ण पब्लिकेशन का ये जो बुक आप देख रहे हैं स्क्रीन में, इस पे क्या दोस्तों कि अंक गणित प्लस एडवांस दोनों में आप लोगों को मैथ का शॉर्ट ट्रिक देकर के बताया गया है, क्योंकि एग्जाम हॉल में आपके पास टाइम बहुत कम रहता है और उस पर बिना ट्रिक का यूज किए आप मैथ को नहीं बना पाइएगा। इस बुक में क्या है दोस्तों कि हर टॉपिक का मिला करके तैंतीस सौ से ज्यादा इस पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया गया है, जिससे आपका अच्छा खासा इस पे प्रैक्टिस हो जाएगा। दूसरा है शॉर्टकट्स के नियम और उससे संबंधित जितना भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है वो सारा चीज इस पे दिया गया है। और ये जो बुक है दोस्तों ये इंग्लिश मीडियम में भी उपलब्ध है, और यदि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप इसको लीजिएगा, और यदि आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप इसको ले सकते हैं, ठीक है, और बेहतर तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि बिना ट्रिक का दोस्तों कुछ नहीं होने वाला है। तो इसको खरीदेंगे कैसे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम इसका परचेस लिंक दे दिए हैं, वहां से भी आप इसको खरीद सकते हैं, या फिर अपने नजदीकी मार्केट से किताब दुकान में जाकर के आप इसको खरीद के मैथमेटिक्स की बेहतर तैयारी कर सकते हैं।
चयन प्रक्रिया की बात करेंगे, इस पे सिलेक्शन कैसे होगा आपका, तो देखिए दोस्तों इस पे नो एग्जाम, परीक्षा नहीं होगी, एग्जाम आपका नहीं होगा। तो होगा कैसे? Percentage of tenth, twelfth, graduation या फिर पीजी, आपने मैट्रिक किया है, इंटर किया है, ग्रेजुएशन किया है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, सारा का परसेंटेज आपका जो भी क्वालिफिकेशन है सारा का परसेंटेज जोड़ेगा और फिर उससे मेरिट आपका बनाएगा। समझ में आ गया? यानी परसेंटेज के आधार पर आपका सिलेक्शन इस पे होने वाला है। आपका जो भी क्वालिफिकेशन, यदि दो ठो है तो दो ठो ही जोड़ा जाएगा, यदि तीन ठो है तो तीन ठो जोड़ा जाएगा। समझ में आ गया? तो सिलेक्शन आपका कुछ इस प्रकार से होगा। जॉब प्रोफाइल की यदि बात करेंगे दोस्तों, इस पे क्या होगा, तो देखिए संविदा या नियोजन, ये जो वैकेंसी दोस्तों ये परमानेंट वैकेंसी नहीं है, संविदा के आधार पर इस पे आपका नियोजन हो रहा है, ये परमानेंट नौकरी आपका नहीं है दोस्तों। तो नौकरी आपका कब तक रहेगा? 31 मार्च 2024 तक आपका इस पे नौकरी रहेगा संविदा के आधार पर, ठीक है। लेकिन लिखा विज्ञापन में कि आवश्यकता पड़ने पर इसे एक्सटेंड भी किया जा सकता है। तो वेतन काफी अच्छा खासा है, भर दीजिएगा। देखिए योग्यता की बात करें तो योग्यता बताने से पहले आपको हम ये बता देना चाहेंगे कि जॉब लोकेशन इसका कहां होने वाला है। तो देखिए दोस्तों जॉब लोकेशन इसका है बिहार।
आप ऑल इंडिया के स्टूडेंट हैं फिर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में दोस्तों लिपिक यानी क्लर्क पोस्ट के लिए 744 पद के लिए वैकेंसी निकला है। बिहार की ये वैकेंसी है, लेकिन ऑल इंडिया के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। इसके बाद अप्लाई का वेबसाइट बात करेंगे, अप्लाई आप कहां से कीजिएगा। देखिए दोस्तों ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, विज्ञापन है, ठीक है दोस्तों। और वेबसाइट इसी में लिखा हुआ है जो कि अभी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप यहाँ पर ये देख लीजिए दोस्तों कि टोटल कैटेगरी वाइज कितना कितना सीट है। टोटल सीट हो गया 744, ठीक है। और यहाँ पर अनुसूचित जाति का 113 सीट है, अनुसूचित जनजाति का 6 सीट है और अत्यंत पिछड़ा वर्ग का 132 सीट है, पिछड़ा वर्ग का दोस्तों चौरासी सीट है और पिछड़े वर्ग के महिलाओं के लिए 22 सीट है और जनरल का 313 वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस का चौहत्तर सीट है, ठीक है। और नीचे यहाँ पर बहुत बड़ी बात लिखी है कि रिक्तियों की संख्या घट या बढ़ सकती है, यानी ये जो नंबर ऑफ वैकेंसी देख सकते हैं 744, ये घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों इस पे वेबसाइट क्या है, कहाँ से आप फॉर्म को भरिएगा। देखिए 11 नंबर, विस्तृत जानकारी विभागीय वेबसाइट, देखिए state dot Bihar dot G O V dot in oblique L R S पर देखी जा सकती है, ठीक है। और यहाँ पर भी दिया गया है, दोनों जगह आप देख सकते हैं। यही दोस्तों इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और गूगल में सर्च करके यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कीजिएगा और ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं योग्यता क्या चाहिए इस फॉर्म को भरने में, मिनिमम योग्यता क्या चाहिए। तो पोस्ट क्या है दोस्तों, क्लर्क का पोस्ट है और इस विभाग में इसके अलावा और दो ठो वैकेंसी निकला है, तो उसका अलग-अलग हम वीडियो बना देंगे, ठीक है। ये जो फिलहाल वैकेंसी निकला है इस पे मांगा है ग्रेजुएशन। क्या चाहिए दोस्तों, ग्रेजुएशन। आर्ट्स में, साइंस में, कॉमर्स में, किसी भी सब्जेक्ट में आपका ग्रेजुएशन है तो आप इसको इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी दो और वैकेंसी निकला है, वो सब टेंथ और ट्वेल्थ लेवल का वैकेंसी है, तो उस सब का हम अलग से वीडियो आप लोगों को बना करके दे देंगे, ठीक है। तो आप लोग इस वैकेंसी के लिए यदि एलिजिबल है, इच्छुक है कि हम भरेंगे, नौकरी लेंगे, कितनों अवधि का नौकरी है, कितनों टाइमिंग का है, आप इसको यदि भरना चाहते हैं तो इतना आपका मानदेय होगा, क्योंकि जो परमानेंट नौकरी होता है उसमें आपको सैलरी मिलता है, वेतन मिलता है, उस पर आपका ग्रेड पे रहता है। लेकिन ये नियोजन हो रहा है, संविदा के आधार पर आपका जॉब है, इसलिए इस पे मानदेय आपको दिया जा रहा है। समझ में आ गया? तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इसको जरूर भर सकते हैं और वेबसाइट आपको हम बता ही दिए। और इसके अलावा यदि आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।